नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों, आप सभी PET 2023 की परीक्षा 28 और 29 अक्टूबर को देने वाले हो। अब इस परीक्षा में 80 प्लस स्कोर कैसे हो, आखिरकार अंतिम समय में आपको क्या रणनीति अपनानी है, तो मेरी एक बात दोस्तों याद कर लेना, है ना, और इस बात को बिल्कुल लिख के रख लो और दिमाग के अंदर बिल्कुल छाप लो। अगर आप 80 प्लस स्कोर करना चाहते हो, देखिए अब इस एग्जाम के मात्र 8 और 5 13, केवल बचे हैं 13 दिन, है ना। तो अब तक आपने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, है ना, और डीआई, रीजनिंग, हिंदी, ये सब कुछ पढ़ लिया होगा, है ना, ये आपने पूरा ख़त्म कर दिया होगा और लगभग लगभग सभी छात्रों ने ये पूरा कंप्लीट अब तक कर दिया होगा। दोस्तों मेरी बात याद रखना, करंट अफेयर्स ये जो बाकी बचे हैं 13 दिन, इसमें आपको पिछले 6 महीने का करंट अफेयर्स ढंग से रिवीजन कर लेना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से। जैसे आपके ए बी सी डी याद है ना, A B C D E F G, इसी तरीके से आपको लास्ट 6 महीने का करंट अफेयर याद कर लेना है और 15-20 बार उसका रिवीजन कर लेना है, ठीक है। करंट अफेयर्स ही एक ऐसा पोर्शन है जो आपको पेट परीक्षा में भीड़ से अलग खड़ा कर देगा, और ये बात मेरी आपको याद आएगी पेपर देने के बाद, क्योंकि देखिए इतिहास, भूगोल, संविधान, मैथ, रीजनिंग, हिंदी, ये लगभग लगभग सभी कर देते हैं, ठीक है, और आप पढ़ रहे हो तो आप ये कर दोगे। बाकी करंट अफेयर्स जो होता है उस, ये एक ऐसा टॉपिक है, इसको हर छात्र अपने हाथ में नहीं ले पाता, और जिसने ले लिया वो फिर 80 प्लस पहुंच जाता है, उसे 80 प्लस करने से कोई रोक नहीं सकता। इसलिए करंट अफेयर्स पर लास्ट के दिनों में स्पेशल फोकस कर लेना और इसका 15-20 बार जितना हो सके उतनी बार रिवीजन जरूर कर लेना, है ना, तभी आप इस परीक्षा का तोड़ निकाल पाओगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।